अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो यार क्या हाल है? आज की इस वीडियो में हम Packman Defense जो कि एक एंटी टेक ओवर स्ट्रेटजी है, उसके रिगार्डिंग डिस्कशन करेंगे, ठीक है? अब एंटी टेक ओवर स्ट्रेटजी क्या होता है कि जब भी कोई कंपनी दूसरी कंपनी का होस्टाइल टेक ओवर करने की कोशिश करती है तो वो अपने आप को किस तरीके से बचाती है that is what the anti take over strategies are ठीक है? तो यहाँ पे multiple anti take over take over strategies होती हैं तो आज की इस वीडियो में हम सिर्फ Packman Defense की रिगार्डिंग डिस्कशन करेंगे, ठीक है? अगर आपको नहीं पता कि होस्टाइल टेक ओवर क्या होता है सो कि होस्टाइल टेक ओवर ये चीज़ होती है कि एक जो दूसरी कंपनी है वो अनविलिंगली अनविलिंगली ठीक है? अनविलिंगली यानी कि अपनी मर्ज़ी के बगैर मतलब कि उसको वो मर्ज नहीं होना उस कंपनी को, ठीक है? लेकिन क्या कर रहा है कि कोई आउटसाइड जो दूसरी कंपनी है उस कंपनी के शेयर्स खरीदती जा रही है, खरीदती जा रही है ताकि उसके ऊपर कंट्रोल कर सके, ठीक है? अगर अगर वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा शेयर्स अक्वायर कर लेती है तो उसका मतलब कि that company will be having a controlling interest ठीक है? जो कंपनी अक्वायर करने की कोशिश करती है उसको हम कहते हैं अक्वायर्ड कंपनी जो कि अक्वायर करने की कोशिश कर रही है, या ये ज़रूरी नहीं है कि ये एक ये कंपनी हो हो सकता है कि एक फैमिली या एक सिंगल पर्सन भी हो सकता है जो कि पूरी कंपनी को अक्वायर करने की कोशिश कर रहा हो, ठीक है? तो वो क्या करते हैं कि शेयर्स खरीदती जाती खरीदती जाती है until unless they have a controlling interest over that country ठीक है? I mean not country company तो तो इस चीज़ को हम कहते हैं होस्टाइल टेक ओवर करना, ठीक है? अब इसके काफ़ी डिफेंसेस आते हैं कि कुछ जो है मैनेजर्स कोई ऐसी चीज़ें सेटअप करते हैं कि जो होस्टाइल टेक ओवर करने वाला या जो अक्वायर होता है वो डीमोटिवेट हो जाता है या तो फिर वो डिस्करेज हो जाता है और वो अपना ये आइडिया ड्रॉप कर देता है कि मुझे इस कंपनी को अक्वायर करना है, ठीक है? तो यहाँ पे एक Packman Defense भी होता है तो हम उसको डिस्कस करते हैं, ठीक है? सो सबसे पहले हम जानते हैं कि होता क्या है। So it is very simple strategy where the targeted company simply buys out their acquirer ठीक है? अब यानी कि मैंने आपको बताया था अक्वायर कंपनी वो कंपनी होती है जो कि अक्वायर करने की कोशिश कर रही होती है। तो अक्वायर कंपनी जब टारगेटेड कंपनी को अक्वायर करने की कोशिश करती है तो जो टारगेटेड कंपनी है वो क्या करती है? उसको अक्वायर कंपनी उससे पहले कि अक्वायर कंपनी उस टारगेट कंपनी को अक्वायर कर ले टारगेटेड कंपनी जो है वो अक्वायर्ड कंपनी को अक्वायर कर लेती है, ठीक है? अगर समझ में नहीं आया तो let me just give you example मैं uh, थोड़ा इस वीडियो के आखिरी में आपको एग्जांपल दूंगा। So this is strategy is very expensive as the target company is going to need a huge amount of cash ठीक है? टारगेट कंपनी के पास ह्यूज अमाउंट ऑफ कैश है तभी वो जाके अपने अक्वायर को अक्वायर कर सकती है, ठीक है? तो देखो यहाँ पे कंपनी आपके पास एक एक अक्वायर कंपनी और दूसरी एक टारगेटेड कंपनी। अब अक्वायर कंपनी ने जो है टारगेट कंपनी के शेयर्स परचेज करना शुरू कर दिए। टारगेट कंपनी को पता चल गया कि भाई इनकी जो एक जो हमारी जो टोटल आउटस्टैंडिंग जो परसेंटेज है टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर का, उन लोगों ने जो है कुछ नाइन परसेंट जो है वो शेयर होल्डिंग कर ली है, ठीक है? और ये आगे बिडिंग कर रहे हैं और जो है और ज़्यादा शेयर मजीद मज़ीद खरीदने खरीदने की कोशिश में लगे हुए हैं, ठीक है? ये टारगेटेड कंपनी को पता चल गया। अब टारगेटेड कंपनी क्या करेगी कि उससे पहले ये अक्वायर कंपनी टारगेटेड कंपनी को अक्वायर कर ले, मतलब कि ख़रीद ले, उससे पहले ये टारगेटेड कंपनी जो है ये अक्वायर कंपनी के ऊपर अटैक करके उसको ख़रीद लेगी, ठीक है? तो that is the Packman Defense. लेकिन इसके लिए टारगेटेड कंपनी के पास ह्यूज अमाउंट ऑफ कैश होना चाहिए, तभी जाके वो अक्वायर्ड कंपनी यानी कि इस कंपनी के शेयर्स परचेज करेगी और फिर कि और फिर जो है ये कंपनी इस कंपनी को अक्वायर करने जा रही थी और जो है अपना ये वाली कंपनी इस कंपनी को अक्वायर कर लेगी, उससे पहले कि ये वाली कंपनी जो है अक्वायर कंपनी इस कंपनी को, टारगेटेड कंपनी को अक्वायर कर ले, ठीक है। So this is the Packman defence, यानी कि दुश्मन को, दुश्मन अगर आपको खाने आ रहा है तो आप जो उसको मतलब उसके खाने से पहले आप उसको खा जाओ। सो that is, अगर मैं उसको इसको सिंपल एनालॉजी में पुट करूँ तो ये इसकी एनालॉजी बन सकती है कि कोई आपको खाने आ रहा है, आपको खाने से पहले आप उसको ही खा जाओ। So that is the Packman defence, ठीक है। यानी कि अक्वायर्ड कंपनी जो है वो टारगेटेड कंपनी को खाने आ रही थी, उस, उसको जो है कंट्रोल करने के आ रही थी, लेकिन टारगेटेड कंपनी ने जो है फास्ट रिएक्ट किया और अक्वायर्ड कंपनी को ही जो है ख़रीद लिया, ठीक है। तो ये वाली कंपनी जो है अक्वायर्ड कंपनी अब हो गई टारगेटेड कंपनी की। टारगेटेड कंपनी वो होती है जिसको अक्वायर्ड कंपनी पहले टारगेट करके ख़रीदने की कोशिश करती है, लेकिन टारगेट कंपनी, हम इसको स्टिल टारगेटेड कंपनी बोल रहे हैं क्योंकि ये अपने डिफेंस में एक्ट कर रही है और इसको, इस टारगेट कंपनी को इसको अक्वायर करने का कोई भी मकसद नहीं है, लेकिन वो सिर्फ इसीलिए अक्वायर करी ताकि वो अपना डिफेंस कर सके, ठीक है, ताकि वो ये जो अक्वायर कंपनी है वो इस टारगेट कंपनी को ख़रीद ना सके या वो टारगेट कंपनी अपने आप को डिफेंस कर ले। आई I know मैंने काफ़ी ये कंफ्यूज कंफ्यूज कर दिया आप लोगों को। सो I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा उस एनालॉजी के थ्रू, ठीक है। सो इसी के साथ ही वीडियो ख़त्म होती है। Thank you for watching this video, have a great day and अल्लाह हाफिज़।